Hi friends, welcome to the game which you enjoy the most, the game of alcohols. आज की वीडियो बहुत स्पेशल है क्योंकि हम आज आपके लिए लेके आए हैं रम review. अब रम review है तो ये स्पेशल कैसे हुआ? क्योंकि it is not a liquor, it is a liqueur. और आज से पहले हमने जो लिक्योर पी है या ज़्यादातर लोगों ने लिक्योर पी होगी वो है आपकी अपनी जैक डैनियल्स हनी। अब इसके बाद ऐसा क्या स्पेशल है इस रम में, इसके बारे में बताना शुरू करेंगे हमारे फादर साहब।
Today the player of the game is Cabo rum, जिसको कि cabo rum भी कहते हैं, और ये coconut बेस्ड रम है और ये आती है एडिंगो डिस्टिलरीज Goa से।
बेसिकली ये एक वाइट रम है which is infused with coconut. अब ये क्योंकि ये एक लिक्योर है, इसका एबीवी जो है that is only 21%। अब जब हम बात करते हैं लिक्योर्स की तो उसकी जो वैरायटी है स्पेशली इंडियन मेड लिक्योर्स की वो बहुत कम है, रिस्ट्रिक्टेड है टू सम स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी, स्पेसिफिकली Goa की अगर मैं बात करूँ वहाँ ज़्यादा मिलते हैं। और अगर हम बात करें फॉरेन लिक्योर्स की तो वो काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाते हैं, तो हर कोई उन्हें अफोर्ड नहीं कर पाता और आपको पता भी नहीं होता आपका टेस्ट उसके लिए डेवलप होगा या नहीं। तो जैसे कि अगर हम बात करें Malibu rum की, वो आती है अराउंड अबाउट 2000 के रफली, अप्रोक्सीमेटली 2000 के अराउंड है। उन्हीं सेम लाइंस पर बनी है ये आपकी cabo rum, which is price हम आपको आगे जाके बताएंगे।
इनके और भी प्रोडक्ट्स आते हैं विस्की में, जैसे रॉकी, ओल्ड ओक, जिन, और भी काफ़ी वैरायटी इनकी आती है।
बिल्कुल, जैसे कि अगर मैं बात करूं वूडू क्रीम की, तो अभी मैंने इतना स्टडी नहीं किया है, ना ही हमने कभी उसको एक्सपीरियंस किया है, तो I think वो बेलीज आयरिश क्रीम का सब्सटीट्यूट होगा, जैसे कि ये Malibu का है। और इनकी एक <coughs> सॉरी गिलमोर विस्की आती है। गिलमोर विस्की के लिए मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ। तो अगर ऐसा हुआ कि हमारे कोई रिलेटिव या कोई फ्रेंड अगर वहाँ जाते हैं और वो हमारे लिए ला पाए या हमारा चक्कर लगा, तो डेफिनेटली वो दो हैं जो अगली बारी मतलब हमारे रडार पर रहेंगी।
चलते हैं Bottle Overview पे।
चलिए, love the packaging and design. और ये बाय the way एक ग्लास बॉटल है और जैसे एक सेरेमिक कोटिंग होती है वैसी सी लुक आ रही है। और इसका जो कलर है it will remind you of Malibu rum as well. और जैसे कि आपको पता है it is built on the same lines. और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको बीच की इमेज दिख रही है, which is obviously, uh, it goes well with Goa. Goa है तो obviously beaches, beautiful sun and आपकी cabo rum, तो ये दोनों ही हैं Goa की फील के साथ। और अगर आप इस बॉटल शेप की बात करें, it is very interesting और मुझे ये दिला, याद दिलाती है, uh, जब हम बॉलिंग करते हैं तो जो बॉलिंग में बॉल्स नहीं गिराते उनको हम पिन कहते हैं, तो मुझे ये उन बॉटल्स की याद दिलाती है which are known as pin in bowling. अगर हम बात करें, this is a 750 ML bottle, इसका जो ABV है that is 21% और इसका जो प्राइस है that is 650 rupees only. Let's play the game.
इस रम को अगर हम पीने से पहले कुछ देर रेफ्रिजरेटर में रख के थोड़ा कूल कर लें तो टेस्ट में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा।
और इस रम के लिए, cabo rum के लिए हम स्पेशल थैंक्स देना चाहेंगे हमारे एक अंकल हैं उमेश नागपाल जी। वो अंकल गए थे Goa और वो हमारे लिए एक प्रोडक्ट लाए थे। वो एक प्रोडक्ट और लाए थे, उसका रिव्यू भी जल्दी आएगा और वो काफ़ी यूनिक प्रोडक्ट है। आई थिंक वो अभी तक शायद यूट्यूब की हिस्ट्री में आया नहीं है। और इस रम की एक और ख़ास बात है या डाउन साइड है, आप जैसे भी कह लीजिए, कि इसमें शुगर एडेड है अलग से। तो इसका मतलब ये है कि it can be like you know ज़्यादा नशा चढ़ा सकते हैं, it can give you hangover as well. अब हम चलते हैं इसकी Nosing पर और देखते हैं क्या खास है इसमें। Nosing, वाओ, ये तो ऐसे लग रहा है जैसे मतलब लिटरली coconut के अलावा कुछ नहीं। इनफैक्ट जो बीकानेर वाले से, जो दिल्ली में है बीकानेर वाला, उससे जो नारियल की बर्फ़ी मिलती है, ऐसे लगता है वो पानी बन चुकी है। अल्कोहल का पंच कोई नहीं है, very mellowed, very sweet on the nose, काफ़ी स्वीट लग रही है, काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी मीठी मीठी सी लग रही है। अगर हम बात करें इसकी बॉडी की तो ये काफ़ी हैवी बॉडीड है ये लिक्योर जो है, काफ़ी थिक लेग्स आ रही हैं इसकी। और अब इसके कलर और Tasting के लिए चलेंगे फादर साहब के पास और देखते हैं उनका क्या कहता है एक्सपीरियंस, उन्हें कैसी लगती है।
कलर तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है इसमें।
बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर कलर है।
Very smooth and creamy,
okay,
बहुत ही स्वीटनेस ज़बरदस्त,
अच्छा,
coconut का टेस्ट ज़बरदस्त उभर कर आया है और स्वीटनेस इतनी ज़बरदस्त है, मतलब चाशनी है ना, जो चाशनी बनती है घर, हमारे घरों में, उसको भी फेल कर दे, इतनी स्वीटनेस ज़्यादा है।
ओके, हम्म हम्म, नहीं इतना ज़्यादा मीठा है, एक्सेस मीठी है।
हाँ, और टेस्ट मुंह में भी काफ़ी देर से रह रहा है। अगर मैं बात करूं तो अग-, जितना इसमें मीठा है तो ये रेगुलर पीने वाले ड्रिंक तो है नहीं है, और जो मीठा पसंद नहीं करते, कम मीठा खाते हैं या जिनको डायबिटीज़ है, वो इसको अवॉइड ही कर दें तो ज़्यादा बेटर है।
हम्म, ठीक है, कम मीठा खाते हैं। हम्म हम्म, मतलब जिनको मीठा बिल्कुल पसंद नहीं है वो अवॉइड करते हैं, जिन्हें कम पसंद है उनके लिए कम पिए या करें।
हाँ, और ये स्वीटनेस इतनी है कि भाई ये रेगुलर नहीं पी सकते हम लोग।
म- वैसे भी ओकेजनल ड्रिंकिंग के लिए ही होते हैं लिक्योर्स।
हम्म,
तो हम बात करें आपके ओवरऑल एक्सपीरियंस की, और अगर आप रेटिंग देना चाहें तो इसे क्या देंगे?
मेरे लिए तो ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया रहा, क्योंकि मेरे को स्वीटनेस पसंद है, coconut पसंद है, तो मैं, मेरे लिए तो ठीक है, मगर मैं रेगुलर नहीं पी पाऊंगा इसको।
ठीक है, ठीक है, ठीक बात।
स्वीटनेस है ज़रूर, तो मैं रेगुलर नहीं पी पाऊंगा।
हम्म हम्म, वैसे जैसे दो तीन दिन में हम ड्रिंक लेते हैं वो नहीं, पंद्रह बीस दिन महीने में एक बार वाली बात है ये।
और है। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। और मैं इसको रेटिंग दूंगा 8.7।
8.7, क्योंकि कंसिडरिंग ये बहुत अच्छे प्राइस पर भी आती है।
और एक चीज़ और कहना चाहूँगा, इसका सुरूर स्लो स्लो बढ़ता है।
हम्म,
ये आप अगर कहो कि मेरे को दो ड्रिंक में कुछ हुआ नहीं है, इसका असर स्लो है। मेरा एक सजेशन है अपने व्यूअर्स के लिए कि इसको आप ऑन द रॉक्स लो या फिर pina colada कॉकटेल बनाओ।
हम्म, ठीक है, कॉकटेल बना लीजिए। अब उस कॉकटेल को बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, ऑब्वियसली गूगल सबके पास है, लेकिन अगर आपको अपना टाइम सेव करना है you, you can just follow us on Instagram और वहाँ पे एक टेक्स्ट ड्रॉप कीजिए and we will give you the recipe. Thank you so much for watching our video, giving us time. Do subscribe to our channel, keep loving us. Remember, drinking is not just about the glass but the कला है।
class पीना भी एक।
Till then, cheers.
Till then cheers.